सो अभी अभी मैंने जगत दीदी का वीडियो देखा एंड जैसे कि उन्होंने बोला था ना कि वो अपना पक्ष रखेगी, तो मुझे लगा कि वो अपना पक्ष वक्ष रखेगी, वो अपनी साइड रखेगी, लेकिन ये क्या, वो आई कंटिन्यूसली रोने लगी, बैकग्राउंड में ना ढोल बज रहे थे। तो अब है कि इसका तो ये था, भाई बहन बनाकर ये किया, और शायद से फैमिली मेम्बर भी जो है ज़्यादा इनको इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, जिस वजह से इनको बहुत बुरा लग गया और उनके आंसू नहीं रुक रहे थे। अब देखो आधे लोग तो बोल रहे थे कि विक्स की जो है विक्स बाम लगा कर आई है इस वजह से ये रो रही है। जी नहीं, आंसू असली थे, आंसू नकली नहीं थे। आंसू असली थे, उसको जेन्युइनली रोना आ रहा था क्योंकि जो वो अभी चीज़ें फेस कर रही होगी ना, अरे मैं यार चीज़ें चीज़ें बोलने लग गई हूँ, तो वो जो फेस कर रही होगी अभी उस वजह से उसको ऑटोमेटिकली रोना आ रहा होगा। और खाली यही नहीं, सचिन भी सचिन भी एक आदमी है तो भी वो सब वो सब वो झेल रहा होगा। जो परिणाम है, जो घातक परिणाम है वो जो उन्होंने करा था उस चीज़ का, तो अब दोनों ही भुगत रहे होंगे वो परिणाम, है ना। अभी बुरे काम का बुरा नतीजा वो बोलते हैं ना, तो वही है भाई, जैसी करोगे वैसी भरोगे टाइप। अब सचिन भुगतेगा ये तो मैंने बोल दिया, लेकिन सचिन भुगत रहा है? बिल्कुल नहीं। सचिन के तो मॉम जो है उसके लिए स्टैंड लेते हैं कि मोर बिटिया, मेरे बेटे के लिए कोई ऐसा नहीं बोलेगा, मैं खड़ी हूँ साथ में वगैरह वगैरह। और खाली वहाँ से ब्लेम किया जा रहा है नेहा पे कि उसने कुछ करा दिया था, उसने ये खिला पिला दिया था। सेम चीज़ तो उसकी माँ भी बोल सकती है कि भैया मेरी बेटी को किसी ने कुछ खिला पिला दिया था, इस वजह से वो बहक गई। हाँ, ऐसे सिली रीज़न तो वो भी दे सकते हैं। तो खिलाना पिलाना कुछ नहीं होता है, दोनों भाई तीस तीस चालीस साल के दोनों के थे दोनों, तो अपनी मर्जी से पूरे होश आवाज़ में जो भी हुआ था हुआ था, ठीक है। ये सिली रीजंस देना बंद कर दीजिए। और जितना वो रिस्पॉन्सिबल है उतना आपका बेटा भी। काश आपने अगर सही वक्त पे उसको दो थप्पड़ लगा दिए होते ना, घर पे बिठा दिया होता दो थप्पड़ लगा के कि ये गलत कर रहा है। आपको तो जब पता था ना सब कुछ, आप, मैंने तो बहुत सारे वीडियोस देखे जहाँ पे वीडियोस डिलीट हो जाती थी, आपको आपकी बहू जो है रोते रोते कॉल करती थी, तो आपको सब पता था। तो आपने सही वक्त पे अपने बेटे के कान खींच के दो थप्पड़ लगाए होते तो कुछ नहीं होता था, सब बंद हो जाता था वक्त पे। लेकिन आपका बेटा तो आपके काबू में है नहीं, आप दूसरे की बेटियों पे तो तुरंत उंगलियां उठा रहे हो ये बोलकर कि ऐसे लोग, ऐसा परिवार। आपका कैसा परिवार है जो आपका बेटा शादीशुदा होने के बावजूद एक औरत के साथ चक्कर चलाता है, एक बच्ची की माँ के साथ। अब देखिए, एक औरत पे ब्लेम लगाना बहुत आसान होता है। देखो बहुत हो गया ये जगत दीदी, आयरन लेडी, ठीक है, हर किसी से गलती हो जाती है, वो है फॉल्ट में, मैं ये नहीं बोल रही को कम गलत है, बट अगर आप लोगों ने सचिन को माफ़ कर दिया तो उसको माफ़ क्यों नहीं कर रहे हो? हो गई उससे गलती भाई एक बार। और मैं तो नेहा को भी कहूँगी भाई आओ अच्छे से माफ़ी मांगो, ऑडियंस का दिल बहुत बड़ा होता है, ख़त्म करो। खामा खा ये जो तमाशा तुम बन रहे हो ना, चाहे तुम्हारा पक्ष तुम्हें लग रहा है कि ये मेरे पक्ष ले रहे, पक्ष ले रहे हैं नहीं रहे ले रहे, तमाशा तुम्हारा बन रहा है, है ना। हर बात पे वो टॉपिक आता है, पाप हुआ है, महापाप, भाई बहन के रिश्ते को मलिन किया गया है, ये किसका नाम आ रहा है बार बार? तुम्हारा।
पक्ष पक्ष की बात छोड़ो, एक बार तुम आओ ऑडियंस के सामने, बोलो कि हाँ मेरे से गलती हो गई, नहीं हूँ मैं जगत दीदी, नहीं हूँ आयरन लेडी, मैं एक इंसान हूँ और इंसान से गलती हो गई, बात ख़त्म वहीं पे। और आज तुम जो लाइव में आई और जो एटीट्यूड तुमने दिखाया है ना, ये एटीट्यूड बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। घमंड दिखाना, एटीट्यूड दिखाना, मैं ये कर दूंगी वो कर दूंगी, ये सब क्या है? ये घमंड इतना दिखाना रहता है किसी को कि, और अभी भी तुम बद्दुआ दे रही हो कि भाई अब तुम्हें देख लेगा, सब देख रहे हैं वगैरह वगैरह। बद्दुआ देना तो पहले तो बंद कर दो। दूसरी बात कि तुमने ये बोला कि नए नए लोग आ रहे हैं, जैसे जेसिका को शायद से, अब तक वो कहाँ पे थे? तो अब तक वो वहाँ पे थे क्योंकि आपकी छवि ऐसी थी, आपके बारे में कोई कुछ भी बोलता तो उसको जो है ट्रोल कर करके ऐसी तैसी कर दी जाती थी, तो इसी वजह से वो नहीं आ रही थी सामने। तो अब उसको तो गलत मत बोलो, ठीक है, हर किसी का अपना पक्ष रखता है। आपको आपका पक्ष रखना था पहली बात तो, कि आपके साथ क्या क्या हुआ था। अगर नहीं भी रखते ना तो खाली ऑडियंस के सामने माफ़ी मांगते, डिग्निटी मेंटेन करके चले जाते। आप आए, आपने घमंड दिखाया और आपने जो है फिर चले गए। आप पहले सुमित जी सुमित जी कर देते, आप तो अब उसको सुमित कर दिया कि मैंने सुमित से शादी तोड़ दी, जाओ तुम यही चाहते थे ना। कम्युनिटी में भी यही आपने लिख दिया कि भाई मैंने सुमित से रिश्ता तोड़ दिया, अब मेरा सुमित से कोई लेना देना नहीं है। क्या आपने उससे बातचीत करके रिश्ता तोड़ा था कि अपनी तरफ से ही तोड़ दिया? क्योंकि आपके हिसाब से तो ये आपकी अरेंज मैरिज थी, राइट? किसी ने आपको पूछा था कि आपकी लव मैरिज है अरेंज था, आपने बोला था कि शर्म नहीं आती, एक बेटी की माँ, एक विधवा औरत जो है लव मैरिज कर सकती है। तो जो अरेंज मैरिज होती है उसमें उसमें तो फैमिलीज इन्वॉल्व होती है, उसकी फैमिली भी इन्वॉल्व हुई होगी, आपकी भी, अगर अरेंज मैरिज है तो। हाँ, और इतनी तकलीफ आपको हो रही है जैसे कि आपकी लव मैरिज हो रही हो और आप अब तो भाई के कहने पर शादी कर रही थी ना, तो टूट गई तो क्या हो गया? आप भाई के कहने पर शादी कर रहे थे, टूट गई तो क्या हो गया, आपने तोड़ दी। अब देखो अरेंज मैरिज ऐसे नहीं तोड़ी जाती, दोनों फैमिली बैठकर उसके बाद डिसाइड करती है, फिर जो है रिश्ता टूट तोड़ना होता है तो टूटता है। ऐसे आपने अचानक से तोड़ दी शादी, क्यों? समझ नहीं आया। और इस सब में जो है सबने वो लड़का और उसके खानदान की फजती हुई है, खाली जुड़ कर नाम जुड़ा है उस लड़के को, बेचारे को कितना सुनना पड़ गया कि ये गोल्ड डिगर है, ये परिवार ऐसा बेशरम परिवार है, अभी भी रिश्ता रखा है वगैरह वगैरह। उन लोगों को क्या क्या नहीं सुनना पड़ा। सेम इसके परिवार को भी सुनना पड़ा, इसके भाई इसके भाभी को, जबकि उसके यहाँ पे छोटी बच्ची आई तो भी उनको कितना कुछ सुनना पड़ा कि बेशरम ये वो खानदान, ये नीच खानदान, ऐसा खानदान वैसा खानदान। दूसरी साइड पे देखो आपको दिख नहीं रहा है फॉल्ट, ठीक है उसका, और उसने माफ़ी मांग ली इसलिए आप आपने माफ़ कर दिया और आपको फॉल्ट नहीं दिख रहा है। वो उसका क्या उसका क्या नुकसान हुआ ये मुझे बताओ। ठीक है भाई वो आयरन लेडी वगैरह वगैरह का उसने वो कर दिया, ठीक है, बट उसका नुकसान कुछ हुआ है नहीं, उसकी तो बीवी ने भी माफ़ कर दिया। और एक गलत मैसेज दे रही है उसकी बीवी कि औरत के साथ, आप घर की औरतों के साथ, घर की बेटियों के साथ कुछ भी कर दो ना, वो आपको माफ़ कर देगी, उसको आप डोरमेट की तरह भी ट्रीट करोगे माफ़ कर देगी, तो माफ़ कर दिया। हाँ, पता नहीं हम क्या ही बोले, हम क्या ही बोले, हमारा तो घर तोड़ दिया, हमारे घर में घुसी क्यों। हाँ, यही वो ब्लेम कर रही है सामने वाली को। भाई तुम्हारे पति को ब्लेम करो कि इतना क्या तुम्हारे प्यार में कमी रह गई थी जो बाहर मुंह मारने गया। और हाँ, अब तो ना, अब तो और तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत है, क्योंकि अब तो शादी टूट गई। अब तो देखो तुम्हारे पति के पास खुला लाइसेंस है कि शादी भी टूट गई। अब तो जो क्या बोलता है, बाबू जानू, जान, हाँ बेटू, अब तो बेटू के वहाँ पे और चांसेस है, वापस से वो ट्राई करेगा। अपने पति को और संभाल के रखो। अब ब्लेम मत करना उसको कि मेरे पति को क्यों चुरा ले गई। और वो भी इसलिए क्या बोल रही है कि मुझे चुराना होता तो मैं कब का चुरा लेती, वो तो भागने के लिए रेडी था। देखो यहाँ तक वो रेडी था भागने के लिए। और ये दीदी भी प्राउडली बता रही है, मतलब उसने भी <laughs> कंफर्म कर लिया कि अफेयर तो था भाई, पुरजोर में अफेयर चल रहा था। दोनों को शर्म करनी चाहिए कि ठीक है, तुम अगर ये तुम्हें अफेयर चलाना ही था तो भाई बहन का सहारा तो न लेते रिश्ते के कम से कम, क्यों इतना तार तार कर दिया, क्यों गंदा कर दिया इस रिश्ते को। हाँ, तुम फॉरेन कंट्री में नहीं रहते हो जहाँ पे जो है ये भाई बहन का आड़ में या तो कुछ भी स्टेप फादर के साथ भी या स्टेप मॉम के साथ भी सब कुछ चल जाता है। हमारा देश हमारे कल्चर की वजह से जाना जाता है। हाँ, तो यहाँ पे भाई बहन के रिश्ते के आड़ में ये सब गंद मचा दी। दोस्ती का रिश्ता रखते कि हम दोस्त हैं भाई, हाँ एक अच्छा उदाहरण सेट करते कि भाई एक अगर औरत और आदमी सिर्फ भाई बहन ही नहीं होते, लेकिन नहीं, तब भी, भी इमेज कॉन्शियस होना था। इमेज कॉन्शियस इतने थे तो भाई ये सब किया क्यों? इतने सारे लड़के हैं दुनिया में, अगर ठीक है भाई, अब देखो ठीक है भाई, अगर किसी की शादी हो रखी होती है तो बॉडी की ना फिर आदत पड़ जाती है, वो बायोलॉजिकल एक जो नीड होती है, तो समझ सकते हैं भाई कि वो जो भी है आयरन लेडी या जो भी है, अंत में तो एक जिंदा इंसान है, जिंदा औरत है जिसकी कुछ नीड होगी, इमोशनल सपोर्ट भी चाहिए होता है। ऐसा नहीं कि खाली उसको वो नहीं, चार साल से अगर कोई इंसान अकेला है तो उसने ऑलरेडी बहुत कुछ मतलब अकेलापन झेला है। लोनलीनेस ऐसी चीज़ होती है ना, लोनलीनेस की वजह से ना अच्छे खासे समझदार लोग भी गलत काम कर देते हैं। अगर आपको आर्ट आ गया है ना लोनलीनेस से डील करने का तो, तो क्या ही बात है, लेकिन हर किसी को आता नहीं है और हर किसी से हो भी नहीं पाता। तो देखो वो लोनलीनेस का एक तो शिकार थी किसी भी, अब देखो आदमी उसने गलत चुना, भाई बहन का रिश्ता जो भी उसने करा, शायद से उनका अफेयर पहले शुरू हो गया और बाद में समाज को दिखाने के लिए उसकी बीवी को ताकि ट्रस्ट आ जाए उस वजह से ये रिश्ता बनाया गया कि हम नाम दिया गया कि हमारा रिश्ता भाई बहन का है, वरना इनका चक्कर शायद पहले ही शुरू हो गया होगा। अकॉर्डिंग टू सचिन उसने तो ये बोला था कि भाई उसने फ़ोन पे बोला था कि मुझे आप जैसी बहन चाहिए, फिर उसने बोला नहीं है वो वो, तो शायद से ऐसा नहीं होता कि वो बिना जो है हिंट दिए वो तुरंत ही उसको ये बोलते, जबकि वो इंसान तो कंट्रोवर्सी के लिए जाना जाता है, राई का पहाड़ बना करने के लिए, तो उसने कुछ तो हिंट दी होगी ना जो इसने बोला कि नहीं आ, मुझे जो है तुम्हें भाई नहीं बनाना है, पति बनाना है अगले जन्म में, है ना। और ये बोला कि मेरे पे क्या कर दिया क्या नहीं, कोई कुछ नहीं कर देता। अगर आप एक टीचर हो, आप इंजीनियर हो, तो आप ये अंधविश्वास वाली बातें कर क्यों रहे हो, मुझे समझ नहीं आ रहा कि कुछ कर दिया था, कुछ खिला दिया, कुछ पिला दिया, ऐसा कुछ नहीं होता है भाई जी।
तो लोनलीनेस का शिकार, अकेलेपन का शिकार, और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि वो at the end of the day वो एक इंसान है, ठीक है, एक इंसान है, एक औरत है, और गलती हर किसी से होती है। उस गलती की माफ़ी अगर उसको मिलती है, उसका परिवार माफ़ कर देता है, तो हर बार उसको क्यों ताना मार रहे भाई? हाँ, अब बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि भाई उन दोनों ने रील्स बनाना साथ में शुरू कर दिया, वो दोनों जो है अब पूजा वगैरह भी करवा रहे अपने घर पे, तो शायद से उसको तकलीफ़ हो गई, इसलिए वजह से वो सामने आ गई वगैरह वगैरह। तो ऐसा सीन नहीं है भाई। वो जो अब वो दोनों पति पत्नी है, साथ में सोते साथ में वो करे, तो उसमें क्या भाई, वो वीडियोस ना बने तो भी क्लियर बात है, है ना, कि उनके बीच में पति पत्नी वाला रिश्ता तो बने गए, तो अब उसमें वो जले वाले ये क्या बचकानी बात हो गई। मुझे लगता है ना कि वो वहाँ पे ना इन्वॉल्व नहीं किया जा रहा है उसको, और आसपास के लोग हो गए या तो जो भी उनके फैमिली तो होगी, देखो खुद की फैमिली नहीं, जैसे कि बाकी जो फैमिली होती है एक्सटेंड फैमिली, तो वहाँ से शायद से उसको ताने वाने कोई मार रहा होगा या तो परेशान इस तरीके से उसको कर रहा होगा, पड़ोसी वड़ोसी ताने देना वगैरह, जिस वजह से उसको ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है। और ढोल भी बज रहे थे जब उसका वीडियो शुरू हुआ था ना, तो उसको इन्वॉल्व नहीं किया जा रहा है शायद सब हर एक चीज़ में, जिस वजह से उसको बुरा लग गया कि वो आदमी को तो माफ़ कर दिया सबने, लेकिन मुझे माफ़ नहीं करे, जबकि इक्वली दोनों जो है वो गलत है। अगर मेरे हिसाब से बोला जाए तो ज़्यादा तो सचिन गलत है, क्योंकि देखो जो भी सब कुछ साइड में रख दो, एक इंसान ने आप पे ट्रस्ट किया था, आपके साथ बात कर रहा था, आपके साथ आप बोल रहे हो ना कि आपको बहुत प्यार था, उसको भी बहुत प्यार था, तो आपने आपकी पर्सनल चैट्स लीक कर दी पूरी दुनिया के सामने। चलो वो तो सिंगल थी अगर देखा जाए तो, उसने उसका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर नहीं गिना जाएगा, उसका रिलेशनशिप गिना जाएगा। आपके साइड से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हुआ, आपकी तो आपकी तो बीवी थी, तो आप कैसे बहक गए? हाँ, आपकी बीवी चली गई, मतलब कल को वापस से आपकी बीवी चली जाएगी मायके, और कोई और औरत भी आपको मैसेज करेगी, आपको बहलाएगी फुसलाएगी। आप तो बच्चे हो ना दूध पीते, जो फुसल जाओगे उससे। तो आज तो ये थी, कल वो होगी कोई और, हाँ तब किसको ब्लेम करेगी आपकी बीवी? तभी भी वही बोलेगी मेरे पति को कुछ खिला पिला दिया, काला जादू कर दिया। और जो उसकी मॉम और बीवी बोलते रहते हैं ये वो वो, चलो नेहा तो तुम्हारी सगी नहीं थी, तुम्हारा पति तो तुम्हारा सगा था, आपका बेटा तो आपका सगा था, क्यों नहीं फिर उसने वो मर्यादा रखी, एक रिश्ते की मर्यादा नहीं रखी भाई। वो जो है उसने चाहे जो भी बोला हो कि भाई मुझे ये रिश्ता रखना है, वो तो मना कर सकता नहीं, आप ठीक है, आपको फीलिंग हो सकती है, अप्रिशिएट, बट मैं शादीशुदा हूँ और मैं अपनी बीबी से बेहद प्यार करता हूँ। प्यार की कमी होती तभी इंसान बाहर ढूंढने जाता है। तो सबसे पहले अपने पति को जो है लताड़ लगाओ, अपने पति से जो है तुम नाराज़ हो, बाद में दुनिया से हो लेना। अपने पति के तो भाई गोद में जो है सर रख के वीडियोस बना रही हो। हाँ, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि उसने कम झेला है, उसने भी बहुत झेला है दो साल में, उसने बहुत झेला है उस लड़की ने, बट बात यह है कि वो ब्लेम सिर्फ इसको कर रही, ब्लेम दोनों को करो तुम। और अगर ब्लेम नहीं करी, पति को माफ़ कर दिया तो इसको भी माफ़ कर दो, क्योंकि दोनों ही इक्वली रिस्पॉन्सिबल थे, दोनों ही गलत थे।
माफ़ कर दो, मूव ऑन करो, अपनी ज़िंदगी में खुश रहो। लेकिन अभी भी जो है चुप नहीं हो रहे। और दूसरा अभी जो भी उसके पक्ष ले रहे भाई उसको भी बोलो बंद हो जाए। अभी शांत अगर तुम्हें सच में करना चाहती हो ना तो एक बार आओ, ऑडियंस से माफ़ी मांग लो, बोल दो कि मैं कोई आयरन लेडी नहीं हूँ, मैं कोई स्ट्रॉन्ग वुमेन नहीं हूँ और मैं ना ही जगत दीदी हूँ, मैं एक इंसान हूँ और मुझसे गलती हो गई है। अब मुझे जो है मूव ऑन करना है ज़िंदगी में, मुझे नॉर्मल मेरी बेटी है, मुझे आगे बढ़ना है, हर कोई खुश रहे, मैं भी अपनी ज़िंदगी में खुश रहूँ, बस सिंपल सी बात, इतनी बात करनी है, घमंड नहीं दिखाना है। और अभी भी आप धमकियाँ दे रही हो कि मैं अगर चली जाऊँ तो तीन लोग जिम्मेदार हो गए, इसका मतलब तो आप उस जो जेसिका है उसको सही साबित कर रहे हो कि आप धमकी देते हो, है ना। ये बहुत बड़ा क्राइम है, अगर आपको पता नहीं किसी को मरने की धमकी देना, नाम लिख के जाना, ये एक, एक, एक आपको पता है ना कानूनन जुर्म है ये सब करना। क्यों कर रहे हो आप ये सब? मत करो, इससे कुछ नहीं हो जाएगा, उल्टा आप और बुरे लग रहे हो। और आप रोते रोते ना कहकर हंस के हंस के भी नहीं एक आते थे और शांति से बताते थे हाँ कि मैं माफ़ी मांगती हूँ, गलती हो गई। नहीं, आपने वापस से जो है घमंड दिखाया। ये घमंड क्यों? लेकिन रस्सी जल गई बल नहीं गया, उस टाइप का हो गया ये तो। अच्छा, नेहा ने ये बोला कि यही चाहते थे ना, लो मैंने रिश्ता तोड़ दिया, लो मैंने रिश्ता तोड़ दिया, पूरी कायनात ने साजिश करी थी हमें जो अलग करने की। अरे भाई कोई क्यों साजिश करेगा? एक बात बताओ, जिस रिश्ते को आपने झूठ की बुनियाद पे शुरू किया, जिस परिवार से आपने छुपाया ये सब, उस आदमी से, कुंवारा आदमी था, उसने आपसे एंगेजमेंट करी, उससे सब छुपाया। आप बोल देती थी उसको पहले ही कि भाई ठीक है देखो आ, हमारी एंगेजमेंट हो रही लेकिन हमारा ये ये था, हाँ, तो इतना नहीं दुख होता था अगर उसको पता होता पहले से ही कि भाई आपका ब्रेकअप हो गया। और दूसरी बात, आपने तो इतना उसको ठगा है कि एंगेजमेंट होने के बाद भी एक महीने तक, आप ग्यारह तारीख तक की सात तारीख तक सचिन से बात कर रहे थे। हाँ, उसका मतलब ये था कि आपकी अगर शादी भी होती तो भी आप दोनों जो एक्स्ट्रा मैटर अफेयर चल रहे थे। और भाई झूठ की बुनियाद पर रिश्ते नहीं टूटते, आप अगर क्लियरिटी रखती थी रिश्ते में तो फिर भी समझ आता था। कोई क्यों साजिश करेगा भाई? और ये अच्छा दुख है इनका, चाहे इसका है चाहे उसका, मोनेटाइज दुख होता है कि भाई आंसुओं को भी सेल करेंगे ये लोग, दुख को भी सेल करेंगे, चाहे ये है चाहे मनीषा जी है, हर कोई आएंगे अपना दुख बताएंगे, क्या ही बताए क्या ही बताए, को मोनेटाइज करके चले जाते हैं, दिन में चार पांच वीडियो सेम टॉपिक पे डाल के क्या ही बताए क्या ही बताए, और ये अपने दुख को जो है मोनेटाइज कर रही है। वाह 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 भाई, आजकल के झगड़े, आजकल के झगड़े, आजकल की ये जो भी ये लोग कंटेंट के लिए कर रहे हैं, अपनी इज्जत अपनी गरिमा सब बेच बाच के कुछ भी नहीं रहा है कि भाड़ में गई इज्जत, हम तो ऐसे ही हमें पैसे कमाना है, पैसा सब कुछ है भाई, पैसा सब कुछ है, लेकिन बाहर जाते हो तब फेस नहीं करते हो कुछ तुम लोग, तुम्हें कोई ताने वाना भी नहीं देता कि भाई कैसे लोग हैं, तुम्हें देखकर मुंह नहीं फेरता, तो वो जो मुंह फेर लेते हैं वो होती इज्जत। हाँ, इज्जत से बड़ा रुपया होगा इन सब लोगों के लिए। और नेहा जी आप तो एक बार आइए और आप ऑडियंस से माफ़ी मांग लीजिए, घमंड वमंड दिखाने की बजाय सब ठीक हो जाएगा। एक वीडियो डाल के ख़त्म करो, ज़िंदगी में मूव ऑन कर लो भाई। उनको भी अगर आपने सचिन को माफ़ कर दिया तो किसको भी माफ़ कर देना चाहिए ऑडियंस को, है इतना बड़ा कोई क्राइम नहीं कर दिया कि भाई माफ़ी नहीं आ जाए। हाँ ठीक है, वो भाई बहन के रिश्ते में उन दोनों ने किया, बहुत गलत है, बट अगर माफ़ किया, वो आदमी मूव ऑन कर गया अपनी लाइफ में, अपनी बीवी के साथ खुश है, तो इसकी भी एक बेटी है ना, एक बेटी है, एक माँ है। अब चाहे वो विक्स लगा के रोए चाहे जो करके रोए, बेटी तो है, वो तो सत्य है, ठीक है, उसका भविष्य है, सब कुछ है, तो जीने दो भाई अब शांति से उसको। नहीं है जगत दीदी, नहीं है आयरन लेडी, उसको खाली शांति से जीने दो। अब हो गई गलती, ठीक है, हर एक इंसान से गलती होती है, उससे भी हो गई, बड़ी गलती मान लो, लेकिन हो गई, बट माफ़ कर दो किसी को भी। इतना तार तार करना किसी को, हर दूसरे दिन इसी के बारे में धज्जियाँ उड़ाना, इसकी इज्जत के बारे में ये वो वो वो, हर कोई आ रहा है नया नया। अब देखो उनके भी भाई समझ आता है कि भाई अब उनको मौका मिला है, ये गोल्डन चांस है कि भाई अपनी बात रखने का, बट वही बात है ना कि बदनाम तो यही लेडी हो रही है। अगर ये चाहे तो आए और माफ़ी मांगे और ख़त्म करे, लेकिन नहीं, इसके भी घमंड और तेवर अभी भी जो है वैसे ही के वैसे ही। बाकी भाई ये चाहे जैसी भी हो, at the end of the day वो एक औरत ही है, ठीक है, एक औरत है, एक माँ है, और हर रोज़ उसकी इज़्ज़त की नीलामी करना बंद कर देना चाहिए, ठीक है। हो गई गलती, उससे भी हो गई, ये अगर गलत है वो भी कोई सही नहीं है, ठीक है, तो बंद कर दो भाई। और नेहा को भी जो भी उसको सपोर्ट वगैरह करता है उसको बंद करा देना चाहिए, शांत पड़ जाओ भी कुछ दिन के लिए, डिग्निटी मेंटेन कर दो, माफ़ी मांग दो, हो गया, गलती हो गई हो गई, मूव ऑन कर लो ज़िंदगी में। अगर अभी भी जो है रिप्लाई रिप्लाई खेलोगी तो ये कभी बंद होने वाली प्रोसेस है नहीं, ये लंबा चलेगा। चाहती हो लंबा चले तो फिर मत माफ़ी मांगो, मत रोको। अगर नहीं चाहती हो तो बस एक बार आओ और, और बहुत ही विनम्रता के साथ ऑडियंस से माफ़ी मांग लो कि गलती हो गई है ना, ख़त्म करो। चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।